नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube चैनल Studies journey में स्वागत है। हमारे चैनल की सभी वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी आपको आसानी से मिल सके। आज के इस वीडियो में हम pH स्केल के part 2 के बारे में बात करेंगे। part 2 में हमारा पहला प्रश्न है, केले का pH मान होता है। फ्रेंड्स, केले का pH मान क्या होता है, फटाफट आंसर कीजिए। केले का pH मान होता है फ्रेंड्स, फटाफट आंसर कीजिए, क्या आंसर होगा इसका? ए ऑप्शन 4.5 से 5.2 तक केले का pH मान होता है। चलिए दोस्तों, हमारा अगला प्रश्न है, इसका आंसर कीजिए आप, क्या आंसर होगा दोस्तों इसका? दोस्तों इसका आंसर देख लेते हैं हम, क्या होगा इसका आंसर। एसिड वर्षा का pH मान 5.6 के आसपास इसका pH मान होता है। चलिए दोस्तों, हम अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। क्या होगा हमारा अगला प्रश्न? रोटी का pH मान होता है। फ्रेंड्स, रोटी का pH मान क्या होता है? दोस्तों रोटी का pH मान होता है 5.3 से 5.8 तक। मक्खन का pH मान क्या होता है दोस्तों? फटाफट आंसर कीजिए, क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों 6.1 से 6.4 तक मक्खन का pH मान होता है। हमारा अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, मछली का pH मान होता है। क्या होता है मछली का pH मान दोस्तों? ए ऑप्शन 6.6 से 6.8 तक मछली का pH मान होता है। दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है, बेकिंग सोडा सोडियम बाइकार्बोनेट का pH मान होता है। फ्रेंड्स इसका pH मान बताइए क्या होगा फटाफट।
सी ऑप्शन 8.3। दोस्तों आपको हमारा वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। दोस्तों लाइम कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का pH मान होता है। दोस्तों फटाफट कमेंट बॉक्स में आंसर कीजिए, फटाफट कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको वीडियो कैसा लग रहा है हमारा। ए ऑप्शन 12.4 कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का pH मान होता है। आमाशय रस का pH मान होता है, क्या pH मान होता है दोस्तों आमाशय रस का? दोस्तों आमाशय रस का pH मान एक होता है, ये आपको ध्यान रखना है। जो हमारे आमाशय में HCl होता है उसका pH मान एक के लगभग होता है। सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH का pH मान होता है 9, 10, 12, 14। दोस्तों इसका आंसर देख लेते हैं हम क्या होगा। दोस्तों आपको यह जरूर ध्यान रखना है कि जीरो pH मान किसका होता है और चौदह pH मान किसका होता है, क्योंकि यह स्टार्टिंग और अंतिम मान है। तो आपने जीरो का pH मान देख लिया था दोस्तों किसका होता है। अब आप देख पा रहे हैं कि चौदह का pH मान सोडियम हाइड्रोक्साइड का होता है। चलिए दोस्तों हमारे अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न हमारा पसीने का pH मान होता है 2.4, 4.5, 3.4, 5.4। बी ऑप्शन 5.4 पसीने का pH मान होता है। दोस्तों हमारे चैनल पे आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम के ऑल ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन की सीरीज हमेशा मिलती रहेगी। ऐसी सीरीज पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चाय का pH मान होता है, चाय जो हम लेते हैं सुबह सुबह पीते हैं, उसका pH मान क्या होता है फ्रेंड्स? सी ऑप्शन 5.5 चाय का pH मान होता है। दोस्तों इसे हम थोड़ा याद रखने के लिए एक बार छोटी सी एक ट्रिक देख लेते हैं चाय का pH मान। दोस्तों चाय आपको पता है कितने रुपए में मिलती है? पाँच रुपए में। तो आपको याद रखना है फ्रेंड्स कि चाय का मान पाँच के लगभग होता है, 5.5, पाँच पाँच होता है। जब भी हम दो दोस्त मिलते हैं तो दो चाय तो हमें पीना ही पड़ता है, एक खुद के लिए और एक दोस्त के लिए। तो हम पाँच पाँच याद रख लेंगे, पाँच रुपए की हमारी और पाँच रुपए की दोस्त की। इससे हम थोड़ा इसको याद रख सकते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है हमारा, कॉफी का pH मान होता है फाइव एट सिक्स नाइन। दोस्तों कॉफी का pH मान भी हम देख लेते हैं क्या होता है।
इसका pH मान दोस्तों फाइव होता है। कॉफी का आपको याद रखना है पाँच और चाय का पाँच पॉइंट पाँच। अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा, बियर का pH मान होता है, क्या मान होता है दोस्तों बियर का pH मान? दोस्तों बियर का pH मान देख लेते हैं हम क्या होगा। दोस्तों बियर का pH मान होता है 4.5, डी ऑप्शन। अगला प्रश्न है हमारा, स्वस्थ त्वचा का pH मान होता है, क्या pH मान होगा दोस्तों स्वस्थ त्वचा का? जो हमारी स्वस्थ मनुष्य की त्वचा है उसका pH मान क्या होता है दोस्तों? चलिए दोस्तों फटाफट आंसर करते हैं, क्या आंसर होगा इसका? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों हमारा बी ऑप्शन 5.5। आपको याद रखना है दोस्तों चाय का स्वस्थ त्वचा का pH मान एक ही होता है, इससे आप याद रख सकते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, अंडे का pH मान होता है। दोस्तों अंडे का pH मान 7.8 होता है। इसे याद रखने के लिए आप थोड़ा सा इतना सा याद रख सकते हैं बस कि अंडा, एक अंडा कितने रुपए में मिलता है, लगभग सात आठ रुपए में एक अंडा मिलता है। तो इससे आप याद रख सकते हैं कि अंडे का pH मान भी सात आठ होता है। टूथपेस्ट का pH मान होता है सेवन फोर सिक्स एट। क्या मान होता है दोस्तों टूथपेस्ट का? आठ। दोस्तों इसे याद रखने के लिए आपने दांत वाला, टीथ वाला चैप्टर जरूर पढ़ा होगा कि हमारे कितने दांत होते हैं। मानव के बत्तीस दांत होते हैं। बत्तीस दांत होते हैं अर्थात एक कोष्टक में यानी कि एक तरफ, जैसे कि हम ऊपरी एरिया ले लेते हैं, ऊपरी एरिया के एक तरफ कितने दांत होंगे दोस्तों? आठ होंगे। आठ एक तरफ, आठ दाईं तरफ, आठ बाईं तरफ, यानी कि सोलह ऊपर हो गए, सोलह नीचे हो गए, सारे मिला के बत्तीस दांत हो रहे हैं। तो हमें बत्तीस का नहीं, हमें एक आंकड़ा याद रखना है कि हमारे आठ दांत होते हैं। आठ मिला के चार होते हैं भाग, चारों भाग में बत्तीस हो जाते हैं। तो टूथपेस्ट का अपन को दांतों से याद रखना है कि आठ होगा इसका आंसर, आठ pH मान होगा। गैस्ट्रिक जूस का pH मान होता है, तो फ्रेंड्स गैस्ट्रिक जूस का pH मान क्या होता है? 1.5 pH मान होता है गैस्ट्रिक जूस का। अगला प्रश्न हमारा, बड़ी आंत का pH मान होता है दोस्तों, बड़ी आंत जो कि मानव शरीर में पाई जाती है उसका pH मान क्या होता है उसके अंदर? फटाफट आंसर देख लेते हैं फ्रेंड्स।
5.4 बड़ी आंत का pH मान होता है। अगला प्रश्न है हमारा, छोटी आंत का pH मान कितना होता है? दोस्तों अभी हमने पढ़ा बड़ी आंत का pH मान 5.4 होता है। अब हम देख पा रहे हैं कि छोटी आंत का pH मान क्या होता है। दोस्तों फटाफट इसका आंसर देख लेते हैं हम। इसका pH मान 7.4 होता है दोस्तों, अर्थात ए ऑप्शन। अगला प्रश्न है हमारा, पनीर का pH मान। फ्रेंड्स आपने बहुत बार पनीर की सब्जी जरूर खाई होगी, तो आज आपको बताना है कि पनीर का pH मान कितना होता है। पनीर की सब्जी तो बहुत खाली मटर पनीर, अब आज मटर पनीर का क्वेश्चन अगर एग्जाम में आ जाए तो क्या आंसर लिखोगे कि पनीर का pH मान क्या होता है? दोस्तों आपको याद रखना है पनीर का pH मान 6 के करीब होता है, यानी कि 5.9 होता है। अमोनिया का pH मान क्या होता है फ्रेंड्स? 12.5, 13.5, 11.6 या 9.3। इसका आंसर होगा दोस्तों सी ऑप्शन, 11.6 अमोनिया का pH मान होता है। हमारा अंतिम प्रश्न है दोस्तों, संतरे का pH मान क्या होता है? इसका फटाफट आंसर देख लेते हैं हम, क्या आंसर होगा फ्रेंड्स? संतरे का pH मान बी ऑप्शन 3.7 संतरे का pH मान होता है।